Hello dear students, speed math की क्लास है आज की, ज़रूर देखें आप लोग इस वीडियो को पूरा। शुरू करते हैं हम वीडियो को। तो पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। यहाँ क्या कहा गया है देखिए, पच्चीस परसेंट ऑफ फाइव हंड्रेड, पच्चीस परसेंट निकालना है पाँच सौ का, जो कि होता है एक सौ पच्चीस। इस एक सौ पच्चीस में डिवाइड करेंगे, यहाँ आएगा वन, इस वन का मल्टीप्लाई टू में होगा, ये बनेगा टू। अब ये बीस का मल्टी बीस का डिवाइड होगा आठ सौ में, ये आएगा चालीस और ये होगा पाँच, ये होगा दो सौ, दो सौ में दो जुड़ेगा ये वाला, ये बनेगा दो सौ दो। इस दो सौ दो में ये ऐड हो जाएगा थ्री ट्वेंटी फाइव, ये बनेगा फाइव ट्वेंटी सेवन। ये इसका आंसर होगा पाँच सौ सत्ताईस। इस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चार परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा पच्चीस। एक बटा पच्चीस से ये पच्चीस कैंसिल हो गया, मतलब ये ख़त्म हो गया, केवल रह गया वन फिफ्टी। वन फिफ्टी में ट्वेंटी फोर माइनस करिए, ये कितना आएगा एक सौ छब्बीस। सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, ये होता है टू एट नाइन। इसमें टू एट नाइन ऐड करते हैं, ये आएगा फाइव वन फोर। इसमें माइनस करेंगे थ्री सिक्सटी वन जो कि बचा हुआ है, ये आएगा चार पाँच चौवन। इसका आंसर होगा फिफ्टी फोर। इस तरीके से इसको हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये हो गया वन फोर फोर, ये हो गया वन सिक्स नाइन, इनको तो करना ही है ऐड, तो ये बनेगा थ्री वन थ्री। उसके बाद फाइव से ये जाएगा नाइन बार, ये आएगा वन थर्टी फाइव। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा एट सेवन वन, डिवाइड होगा एट्टी नाइन, ये आएगा निकल कर टू, यानी इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू है टू, इसका आंसर बनेगा दो। आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट अब क्वेश्चन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। सबसे पहले इसमें से हम दो कॉमन ही ले लेते हैं, तो ये बचेगा x square plus five x minus का fourteen equals to zero. Factor क्या बनेंगे एक्स के, सेवन और टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है, सेवन में दो माइनस होंगे तो बचेगा पाँच, प्लस माइनस है तो ये बनेगा सिंबल माइनस प्लस। बाई की बात करते हैं, बाई के फैक्टर क्या बनेंगे सिक्स एंड फाइव, दोनों बनेंगे प्लस के क्योंकि माइनस प्लस है। अब यहाँ पर देखिए ये बाई इससे भी बड़ा है, इससे भी बड़ा है, सिक्स सिक्स जो है इससे भी बड़ा है, फाइव इससे भी बड़ा है और इससे भी बड़ा है, यानी कि बाई ग्रेटर देन है x, y greater than x इसका मान होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम x को सॉल्व करते हैं। x स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा five four nine six six two three three six और सेवन। एक्स की वैल्यू क्या आएगी, प्लस माइनस में आएगी ट्वेंटी सेवन। ये ध्यान रखना है, जब हम स्क्वायर से आते हैं तो हमेशा दो वैल्यू मिलती हैं, इस वजह से यहाँ पर प्लस और माइनस दो वैल्यू आएंगी एक्स की। बाई को सॉल्व करते हैं तो बाई कितना बनेगा, ये बन गया नाइन। जब हम इससे बाहर निकलते हैं तो हम प्लस की वैल्यू ही कंसीडर करते हैं। यहाँ डीप में नहीं बताएंगे हम, नंबर सिस्टम में ये चीज़ अच्छे से पढ़ाई जाती है। और ये यहाँ पे प्लस में जाएगा तो ये बनेगा एटीन, तो बाई की केवल एक वैल्यू बनेगी, वो बनेगी ट्वेंटी सेवन। अब यहाँ देखिए ये केवल एक वैल्यू है प्लस की ट्वेंटी सेवन, एक बार ये बराबर है, एक बार ये बड़ा है, यानी कि y greater equal to x, y बड़ा बराबर है एक्स से, ये इसका मान है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसमें आपको फैक्टर करने होंगे। पहले तो दो सौ चौबीस के फैक्टर करते हैं। तो यहाँ से सबसे पहले हम सात कॉमन ले रहे हैं। सात कॉमन लेंगे तो ये थ्री टाइम्स और टू टाइम्स ये जाएगा। अब इसको ओपन करने की हमें ज़रूरत नहीं है एक्सपेंड करने की, क्योंकि सेवन में थर्टी टू ऐड करते हैं तो थर्टी नाइन ही मिलता है हमें। तो यानी यही दो फैक्टर हैं, सात और बत्तीस। तो एक्स के फैक्टर क्या बनेंगे, माइनस प्लस है तो प्लस प्लस, दोनों फैक्टर रहेंगे पॉजिटिव, सात और बत्तीस। अब आते हैं बाई के फैक्टर पर। थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव यानी सेवन फाइव, एक रहेगा सेवन, एक रहेगा फाइव। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक बार में ये बराबर है, ये बड़ा है, उसके बाद ये बड़ा है और ये बड़ा है, यानी x जो है वो बड़ा भी है बराबर भी है बाई से। ये इसका सॉल्यूशन होगा। अब क्वेश्चन आया है Wrong Number Series का, यहाँ बताना है कौन सी टर्म रॉन्ग है। दिख रहा है हमको minus plus minus plus minus, यानी कि minus plus minus plus minus ये चल रहा है यहाँ पर।
थर्टीन माइनस हो रहा है सबसे पहले, उसके बाद ऐड कितना हो रहा है, ट्वेंटी सिक्स ऐड हो रहा है। उसके बाद माइनस कितना हो रहा है, इस बार माइनस हो रहा है फोर्टी नाइन। यहाँ पर हम ये तो समझ में आ रहा था थर्टीन का टेबल चल रहा है, माइनस अब यहाँ फोर्टी नाइन गलत है तो हमारे हिसाब से वन फोर्टी रॉन्ग होनी चाहिए, लेकिन हम आगे चेक करते हैं, फर्दर चेक करेंगे तो कितना ऐड हो रहा है आगे, ये हो रहा है सिक्सटी टू ऐड हो रहा है, ठीक है। इसके आगे माइनस कितना हो रहा है, तो ये माइनस हो रहा है फाइव सिक्स, सिक्सटी फाइव माइनस हो रहा है। अब हमें पता है थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, सब कुछ सही है। ये दो टर्म गलत हैं, इसका मतलब इसकी वजह से ही गलत है। एक सौ चालीस, एक सौ चालीस यहाँ पर रॉन्ग टर्म है, एक सौ चालीस यहाँ पर नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपके सामने, इसमें भी देखिए डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, तो इसको आप कैसे करेंगे ये आपका होमवर्क है। मैं भी तो देखूं कितने लोग सीरियसली वीडियो देखते हैं, कमेंट बॉक्स में कितने लोग इसका आंसर बताएंगे कि कौन सी टर्म रॉन्ग है। मैं इंतज़ार करूंगा कमेंट्स का। आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी रॉन्ग सीरीज़ है, इसमें भी बताना है आपको कौन सी टर्म गलत है। यहाँ अंतर देखिए नाइनटीन का है, यहाँ अंतर है ट्वेंटी टू का, यहाँ अंतर है तीस का, यहाँ अंतर है इकतीस का, यहाँ अंतर है थर्टी सेवन का और यहाँ अंतर है फोर्टी वन का। इस तरीके से ये सीरीज़ चल रही है। यहाँ आपको एक चीज़ क्लियर हो गई होगी, ये प्राइम, ये प्राइम, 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 सारे प्राइम हैं, ये दो नहीं है। इन दोनों का मिड टर्म कौन सा है, वन ट्वेंटी टू। इसका मतलब है वन ट्वेंटी टू ही हमारा रॉन्ग टर्म होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का। देखिए मल्टीप्लाई तो समझ में नहीं आ रहा है, डिफरेंस से ही होगा। तो यहाँ आपको थर्टी वन का डिफरेंस दिख रहा है, यहाँ आपको थर्टी फाइव का डिफरेंस दिख रहा है, यहाँ आपको थर्टी फोर का डिफरेंस दिख रहा है, यहाँ आपको फोर्टी थ्री का डिफरेंस दिख रहा है, यहाँ आपको सेवन फोर फोर्टी सेवन का दिख रहा है और यहाँ आपको दिखेगा थ्री फाइव फिफ्टी थ्री का डिफरेंस। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं क्लियर प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर, सारे प्राइम है, ये दो प्राइम नहीं है। इसका मिड टर्म कौन सा बना, वन फिफ वन ज़ीरो फाइव, यही आपका रॉन्ग टर्म होगा, एक सौ पाँच आपका गलत होगा। और भी वीडियोस आती रहेंगी, प्लेलिस्ट जरूर देख लें, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक हैं। ध्यान रखें अपना, पढ़ाई करते रहें। बाय।